हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है एनीमे की इस दुनिया में तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि रूडी रोकसी को जाते हुए देखकर सोच रहा होता है कि कैसे रोकसी ने उसे उसकी जिंदिगी का सबसे प्रिशयस गिफ्ट दिया है क्योंक होता है उसकी बात सुनकर तो वो दोनों बहुत ही खुश हो जाते हैं और पॉल कहता है कि देखो अगर तुम यही करना चाते हो ना तो जाओ और दो तीन गल्फरंट तो लेते ही आना तेरी बारा बजाओ किसे ने यह केसे पिता चीर भाई मेरे अगर लड़की से बात करते भी देख ले तो बेट लेकर आते थे नगर के बार लिए दमा अजासा कूठ ते ते देख थे आगे पॉल यह भी कहता है कि एक आदमी की स्ट्रेंध कमजोरों को बचाने में होती है जिस पर रूदी कहता है कि हम जानता हूं डेरड और जो आदमियों के पास स्ट्रेंथ हो अरे वाह मज़े आजाते एकदम वो ना सभी से अच्छे से मिल रहा होता है और मानी मन रोकसी को थेंग्स भी कर रहा होता है और वो सोचता है कि वो हमेशा रोकसी का शुक्र गुजार रहेगा और उसकी अंडर्वियर को संभाल कर रखेगा क्या अंडर्वियर को संभाल कर रखेगा आगे वो घूमते गामते एक जगे पे पहुँचता है जहां पर वो देखता है कि कुछ बच्चे मिलकर एक अकेले बच्चे को तंग कर रहे होते हैं और उस पर कुछ फेक रहे होते हैं जिसे देखका रूड़ी अपने वोटर मेजिक से उन बदमाश बच्चों को डरा कर भगा देता है जिसके बाद रूड़ी उस बच्चे के पास में जाता है और उसे लगता है कि वो एक लड़का है बलकि असल में वो एक लड़की होती है और लड़का समझ कर वो मन में कहता है कि यार ये तो कितना हैंसम है और आगे जाकर ना इसकी बहुत सारी गल्फरेंड बनेगी देख ले ना रूडी भाई साब ये आपकी गलत फेमी हैं हैंसम लड़कों की गल्फरेंड नहीं बनती है खेर उस बच्चे की हालत काफी खराब थी वो पूरा का पूरा कीचर में भरा हुआ था और इसलिए रूडी गरम पानी से उस बच्चे का सर्द होता है और इस दोरान रूडी नोटिस करता है कि उस बच्चे की ग्रीन कलर के बाल थे और उसे देखकर उसे रोक्सी की बात याद आ जाती है कि स्पिरिट डीमन के ग्रीन कलर के बाल होते है और उसके सर पर एक रेट कलर का क्रिस्टल होता है और अगर तुमने ऐसा किसी को देखा तो फटाक से वहाँ से भग जाना और ये याद आते ही रूडी उस बच्चे का सर्ट चेक करता है पर उसे वहाँ पर कोई क्रिस्टल नहीं दिखता है जिसे देखकर हश उसकी सास में सास आती है तो फिर वहीं अगले सीन में हम रूडी क उस बच्चे के बाल सुखाते वह देखते हैं और इस दोरान रूडी उससे कहता है कि तुम जब तक उन बच्चों से लड़ोगे नहीं तब तक वो तुम्हें परिशान करना नहीं छोड़ेंगे आगे वो लड़की जो रूडी को लड़का लग रहा था रूडी से पूछ पाद वो रोने लगती हैं जिसे देखकर रूडी उसे चुप कराते हुए सोचता है कि शायद इसकी फैमली की कंडिशन अच्छी नहीं है और कैसे सिर्फ इसके हरे बालों के कारण लोग इसे इतना तंग करते हैं तो वहीं अगले सीन में हम उन दोनों को कहीं पर जाते हु पर रूडी कहता हैं कि अगर ऐसी बात हैं तो तुम मेरे साथ खेल लेना फिर आगे बात करते करते वो लड़की अपना नम सिल्फ बताती हैं जिस पर रूडी कहता हैं कि ये तो वाइंड स्पिरिट के जैसा है बहुत अच्छा नाम है तुम्हारा आगे वो दोनों एक तबी सिल्फ रूडी को उसे मेजिक सिखाने को बोलती है जिस पर रूडी हाँ बोलकर उसे सिखाने भी लगता है और उसे प्रेक्टिस करते रहने को बोलता है इसके बाद शाम ढलने पर रूडी सिल्फ को उसके घर पर छोड़कर अपने घर जाने के लिए निकल जाता है तो वहीं घर आने पर पॉल उससे कहता है कि मैंने सुनाई कि तुमने सोमल को मारा है दरसल सोमल उसी लड़के का नाम है जो सिल्फ को परिशान कर रहा था पॉल के इतना कहने के बाद रूडी कुछ कहने की कोशिश करता है पर पॉल उसे कुछ कहने ही नहीं देता है चुप र बगा देता है चपेड़ खाकर रूडी कहता है कि डेड़ मैंने आपका यकीन जीतने के लिए बहुत मेहनत किया फिर भी आपने मुझे मारा जिस पर पोल कहता है कि रुको रुको मुझे बताओ कि क्या हुआ था जिस पर रूडी कहता है कि आप चिंता मत करो डेड़ अगली पार में ऑगर उन तीन बच्चों को एक बच्चे को बुली करता हुआ देखूआ न तो मैं उसे इग्नोर करके वहां से चला जाऊंगा, या फिर मैं उन बच्चों के साथ ही मिलकर एक बच्चे को तंग करूँगा, मैंना सब को बताऊंगा कि यही ग्रेयरट फेमिली का तरीका है और जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तब मैं यहाँ से चला जाऊंगा और फिर कभी भी आपने आपको फेमिली के नाम से नहीं बुलाऊंगा क्योंकि मुझे उस टाइम बहुत जादा शरम आएगी क्योंकि मैंने ऐसी फेमिली में जन्म लिया है अब ये बाते सुनकर पोल का मूँ बंद हो जाता है और रूडी अपने मन में कहता है कि अब हार मान भी लो पोल मैंने अपनी लाइफ के 20 साल आर्गुमेंट्स का जवाब देते हुए निकाले है इसलिए तुम मुझसे नहीं जीत सकते है और ऐसा ही होता है पोल को अपनी गलती समझ में आ जाती है और वो रूडी से माफी मांगता है तो फिर वहीं अगले सीन में पोल शांती से बेटकर रूडी के बारे में सोचकर परिशान हो रहा था कि तभी जैनित वहां आती है और पोल से उसकी परिशानी का कारण पूछती है जिस पर पोल बताता है कि उसके ओर रूडी के बीच में लड़ाई हुई है और अगर मैं रूडी को घर चोड़ने का बोलता तो वो उसी वक्त घर चोड़के चला जाता जिस पर जैनित कहती हैं कि आखिर कार वो तुम्हारा ही तो बेटा है तुमने घर चोड़ा था वेसे वो भी घर चोड़ सकता है और ये सुनकर पोल अपने फादर के बारे में सोचने लगता है और उदास हो जाता है कि कैसे उसे कुछ बोलने का मोका ही नहीं मिला था जिसके बाद अगले सीन में रूड़ी हमें बताता है क्यों आप तो ये बात करने लगया नहीं अभी भी ये हमी को क्यों बताता है अरे रूडी भाई कि हमसे अच्छी दोस्ती हो गई है इसलिए और तुम को क्या दिक्कत है वो हमसे कहता है कि फिर से गर्मियों का टाइम आ चुका है और वो लड़के अभी तक नहीं सुधरे उन्होंने अभी तक मेरा पीछा नहीं छोड़ा है और हर बार मुझे परिशान करने के लिए आ जाते हैं लेकिन मैं उन्हें हमेशा भगा देता हूँ और हर बार उसकी मा कंप्लेन करने आ जाती है मुझे तो लगता है कि उसे अपने बच्चे से जादा पॉल में इंट्रेस्ट है और वो बस उसके पास आने का ना बहार ना ढूनती रहती है दोस्तो लड़के आना इस मामले में बहुत खतरनाक दिमाग वाली होती है सब कुछ कर लेती है और कुछ पता भी ने चलने देती है हम ऐसे कैसी रह जाते हैं हम लोग कहते ना वुमेन हाँ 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 बस इसी करते रो आगे हम रूडी को ट्रेनिंग करते हुए देखते हैं वो ट्रेनिंग करते करते ठक कर जमीन पर लेट जाता है और तबी वहाँ पर सिल्फ आती है, आकर वो अपने मेजिक की प्रेक्टिस करने लगती है, और इस दोरान रूडी हमें बताता है कि सिल्फ का मेजिक 6 महिनों में ग्रो कर गया है, और इसका मतलब में बिल्कुल सही था, कि हमारा मेजिक प्रेक्टिस करने से बढ़ता है, इसक सुनकर सिल्फ आगे रूडी से पूछती है और वो बिना मंत्रों के मेजिक को कैसे कर लेता है जिस पर रूडी उसे बताता है कि तुम भी इसे कर सकती हो बस तुमें मेजिक को अपने अंदर फील करना होगा जिसके बाद सिल्फ बिना मंत्रों के मेजिक करने की कोशिश करती ह और थोड़ी ही देर की मेहनत और कोशिश के बाद सिल्फ भी बिना मंत्रों के ही मेजिक करने लग जाती है और इससे वो काफी जादा खुश होती है ये आगे फिर जब रूडी अपने पुरानी लाइफ के बार में सोची रहा था कि तभी अचानक से बारिश स्टार्ट हो जाती है और वो दोनों रूडी के घर के अंदर चले जाते है इसके बाल लीलिया रूडी को नहाने के लिए बोलती है क्यों भी बारिश में क्या किया क्या पता है क्या ही करते रहते हैं जिसे सुनकर रूडी सिल्फो को भी अपने साथ ले जाता है नहाने के लिए तो वहीं बात्रूम में जाकर रूडी अपने कपड़े उतार देता है और सिल्फो को भी उतारने को कहता है मगर सिल्फो अबिसली शर्मा रही थी कि ये तुम क्या बोल रहे हो जिसे सुनकर और से चिखने और चलाने लगती हैं और तब जाकर इस पागल रूडी को अपनी घलती समझ में आती हैं और वो समझ जाता है कि सिल्फ तो एक लड़की है और देवा रदेवा ये का घलती हो गई रमुझ से रामा रे रामा और तभी वहाँ पर रूडी के फादर आ जाते हैं और ये सीन यही पर shift होता है तो फिर आगे अगले सीन में हम पॉल और रूडी को बात करते हुए देखते हैं जहाँ पर पॉल उसे सिल्फ से माफी मांगने को कहता है और फिर आगे नीचे आने पर पॉल रूडी को हिम्मत देता है और उसकी तारीव भी करने लगता है कि तुम यह कर सकते हो मुझे तुम पर पूरा विश्वास है इसके बाद रूडी सिल्फ के पास आता है और उससे माफी मांगने लगता है और कहता है कि तुम प्लीज मुझे माफ कर दो दरसल तुमारे छोटे बालों की वज़े से मुझे लगा कि तुम एक लड़का हो जिसे सुनकर सिल्फ कुछ नहीं कहती है और रोने लगती है तो वहीं यह सब देखकर पॉल मन में सोच रहा होता है कि शायद मेरा बेटा कुछ जाद ही बुद्धू है तभी सिन फिर से शिफ्ट होता है और हम पॉल और रोड़ी को स्वोट प्रिक्टिस करते हुए देखते है और इसमें रोड़ी कुछ खास कर नहीं पा रहा होता है उसका मनी नहीं लग रहा था और यह नोटिस करके पॉल कहता है कि क्या तुम अभी तक सिल्फ के साथ अपनी प्रोब्लम को सुलजा नहीं पाई हो क्या जिस पर रोड़ी उदास हो जाता है और पॉल से कहता है कि डेड़ आप प्लीज मेरी हेल्प कीजिये तो पॉल रोड़ी को कुछ टिप्स देने लगता है और उसे सिल्फ के पास जाने के लिए बोलता है और इससे रोड़ी को थोड़ी बहुती सही लेकिन हिम्मत मिलती है और आगे तभी वो सिल्फ को अपने घर के बाहर खड़ी देखता है और उसकी तरफ हिम्मत करके जाने लगता है सिल्फ के पास जाते ही वो उससे माफी माँगने लगता है प्लीज मुझे माफ कर दो यार मुझसे गलती हो गई प्लीज माफ कर दो तभी सिल्फ रूडी का हाथ पकड़ कर बोलती है कि तुम मुझे माफ कर दो और तुम चिंता मत करो मैं तुमसे नफरत नहीं करती और अपसे तुम फिर से पहले की तरह मेरे साथ रहो सिल्फो को अचानक से क्या हो गया यार एक तुमसे मान किसे गई पता नहीं इसके बाद दोनों की फिर से दोस्ती हो जाती है और ये देखकर पॉल बहुत खुश होता है और दोनों को गले लगा लेता है और फिर आगे वो अपने मन में सोचता है एक सेकेंड मैं ये छोटे बच्चे को क्या सिखा रहा था और इसे के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है